नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं, बात करने वाले एक टैबलेट के बारे में जिसका नाम है loperamide, Lopamide. ओके, Lopamide बोल के ब्रांड नेम अवेलेबल होता है मार्केट में, अलग-अलग नाम पे ये ब्रांड मिलता है, मगर जो केमिकल कॉम्पोजिशन है वो है loperamide. Loperamide किस काम आता है? देखो, loperamide एक एंटी डायरियल मेडिसिन है। एंटी डायरियल मेडिसिन का मतलब ये होता है कि जो दवा आपके शरीर में जो diarrhea होता है, diarrhea को रोकने के लिए यूज़ किया जाता है, इस्तेमाल किया जाता है, तो एंटी डायरियल medication बन गया। अब देखो, diarrhea अलग-अलग कारण में होता है। diarrhea हो सकता है कोई इन्फेक्शन के कारण, जैसे कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, साल्मोनेला diarrhea कॉज करता है, ठीक है। वैसे ही हो गया इकोलाई, कुछ कुछ स्ट्रेन जो है diarrhea कॉज करता है, या फिर प्रोटोजोअल diarrhea, अमीबा हो गया जो डिसेंट्री हो जाता है। तो ऐसे अलग-अलग diarrhea होता है मोड, जहाँ पे इन्फेक्शियस diarrhea एक होता है, ये सारे इन्फेक्शियस थे, और कुछ कुछ diarrhea होता है विदाउट इन्फेक्शन, जिसको हम बोलते हैं नॉन स्पेसिफिक diarrhea, जिसका कोई खास वजह तो नहीं होता है मगर diarrhea फिर भी होता है कुछ कुछ बीमारी में, जैसे कि irritable bowel syndrome, IBS, inflammatory bowel disease IBD, ulcerative colitis जो कि आईबीडी की पार्ट है, क्रॉन्स डिजीज आईबीडी की पार्ट है, ये सारे बीमारी में नॉन स्पेसिफिक diarrhea होता है। पर आपकी बीमारी में नॉन स्पेसिफिक diarrhea हो या फिर स्पेसिफिक diarrhea हो, दोनों केसेस में diarrhea जब होता है बार बार लूज स्टूल होता है। लूज स्टूल जब भी फीकल कंपैक्शन नहीं होता है, पानी जब भी बड़े हाथ में ज़्यादा स्टोर होने लगेगा, ऑटोमेटिकली प्रेशर बनेगा और अब बाद में बार बार जो है लूज स्टूल होगा। उसके कारण क्या होगा, शरीर से पानी निकल जाता है। वाटरी diarrhea पर्टिकुलरली कुछ कुछ इन्फेक्शन में, जैसे कि टाइफॉइड फीवर या फिर साल्मोनेला की इन्फेक्शन में होता है, या फिर एमीबिक डिसेंट्री में होता है, दोनों केसेस में ही बहुत, कॉलेरा में भी होता था पहले, ठीक है। तो सारे केसेस में बेसिकली बहुत ज़्यादा पानी शरीर से बाहर निकलता है। जब भी बहुत ज़्यादा पानी शरीर से बाहर निकलता है, ऑटोमेटिकली शरीर डिहाइड्रेट हो जाता है। इनफैक्ट डिहाइड्रेट होके बहुत से लोग तो मर भी सकते हैं। बहुत से आज देखोगे आप इंडिया में, भारत में बहुत सारे इन्फेंट्स जो हैं वो diarrhea के कारण मर भी जाते हैं, क्योंकि वो उनका ठीक ठाक ट्रीटमेंट मिलता नहीं। तो जब बार बार आप जाओगे तो बार बार स्टूल के ज़रिए पानी निकलेगा और बार बार diarrhea ठीक भी नहीं है, उसके कारण एनल फिशर भी हो सकता है, बाकी कुछ कुछ बीमारी और भी एसोसिएटेड बीमारी हो सकता है। तो वहाँ पे आपका जो स्टूल फ्रिक्वेंसी है वो फ्रिक्वेंसी को रोकने के लिए ये मेडिसिन यूज़ किया जाता है, Lopamide यूज़ किया जाता है, loperamide. अब loperamide का काम यही होता है, loperamide 4 mg basically. अब इसका काम यही होता है कि आपको ये दिया जाता है डिपेंडिंग अपॉन द कंडीशन, आप एक टैबलेट लो, उसके बाद अगर फ्रीक्वेंसी कम हो जाता है ठीक है, वरना फिर से आप दो घंटे बाद और एक टैबलेट लो, ऐसे कर करके आप टैबलेट ले सकते हो। और बहुत ज़्यादा बार फ्रीक्वेंसी हो रहा है तो आप कंजिक्यूटिवली ले सकते हो within a gap of thirty minutes और hour, depending upon your situation, उस हिसाब से आप इसको ले सकते हो। अब देखो, बात ये होता है कि इसका जो डोजेज है वो बॉडी के हिसाब से लेना चाहिए, एडजस्टमेंट के हिसाब से लेना चाहिए। हो सकता है कि आप एक ले लिया, उससे आपका जो है बार बार जो फ्रीक्वेंसी था लूज स्टूल का वो बंद हो जाए। अब फिर भी ये हो सकता है कि दो तीन ले लिया उसका बाद ही बंद हो, या फिर ये भी हो सकता है कि एक लिया बंद हो गया, फिर दो तीन दिन तक आप की बाउल मूवमेंट नहीं हो रहा है। सब कुछ पॉसिबल है, ठीक है।
मगर ये बहुत अच्छा काम करता है। कुछ कुछ लोगों में तो बहुत ही अच्छा काम करते हैं और कुछ लोग हैं जिनमें loperamide के काम जो थोड़ा स्लो होता है। अब loperamide करता है क्या? लोप-, loperamide यही करता है कि loperamide हमारा जो पेरिस्टालसिस है, जो इंटेस्टाइन होता है, मतलब छोटी आंत से लेके बड़ी आंत तक जाने का जो प्रोसेस है, खाने का जो ट्रेवल करने का प्रोसेस है, वो होता है कि इंटेस्टाइन में मसल्स होते हैं और मसल कंट्रैक्ट करता है, रिलैक्स होता है, कंट्रैक्ट करता है, रिलैक्स होता है। ये कंट्रैक्शन एक सीरीज ऑफ सीक्वेंस में होता है। जब सीक्वेंस में होता है तो खाना धीरे धीरे प्रोसेस होकर मुंह से एसोफेगस से होते हैं स्टोमक, स्टोमक से स्मॉल इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन से लार्ज इंटेस्टाइन होके फिर रेक्टम द्वारा के बाहर आ जाता है। ये फुल प्रोसेस है। फुल प्रोसेस में पेरिस्टालसिस का बहुत अहम रोल है। अभी क्या होता है कि पेरिस्टालसिस अगर स्लो हो जाता है तो ऑटोमेटिकली वो, अ, जो है प्रोसेसिविटी स्लो हो जाएगा, स्टूल, अ, जो बाइल मूवमेंट है वो स्लो हो जाएगा। और जब diarrhea होता है तो पेरिस्टालसिस बहुत ज़्यादा काफ़ी फास्ट हो जाता है, इसके कारण ये प्रॉब्लम होता है। और इंटरनली बहुत ज़्यादा सूजन भी हो सकता है, इन्फ्लेमेशन उसके कारण भी ये होता है, इरिटेट हो जाता है, अ, इंटेस्टाइन बहुत जल्दी जल्दी, क्योंकि वहाँ पे लिक्विड बहुत ज़्यादा आ जाता है, इसके कारण ये होता है। तो loperamide क्या करता है, loperamide जो ड्रग है वो पर्टिकुलरली ये जो इंटेस्टिनल मोटिलिटी है जिसको हम पेरिस्टालसिस बोलते हैं, पेरिस्टालसिस को घटा देता है। तो पेरिस्टालसिस जितना होना चाहिए उससे कम होगा तो ऑटोमेटिकली जो है आपका बार बार जो फ्रिक्वेंसी हो रहा था लूज स्टूल का वो कम हो जाएगा, घट जाएगा। यही इसका mechanism of action है। अब बात करते हैं ये लोपामाइड, loperamide की साइड इफेक्ट के बारे में। देखो loperamide के साइड इफेक्ट है, ऐसा नहीं कि नहीं है, बहुत अच्छा ड्रग है, बहुत अच्छा काम करते हुए मैंने खुद इसको देखा है, मैंने बहुत दफ़ा इसको इस्तेमाल किया ड्यूरिंग my IBS days, जब मुझे आईबीएस कंटिन्यूसली था, मैं दो साल तक बहुत ज़्यादा झेला आईबीएस को, था हालांकि सात आठ साल पहले से, मगर दो साल तक बहुत ज़्यादा झेला। तब हर एक या दो दिन बाद मुझे ये जो process of non specific diarrhoea होता था, तब मुझे पर्टिकुलरली loperamide और ड्रोटिनेम, ये दो टैबलेट है जो मुझको संभाल के रखा तब एट that moment. तो loperamide उस हिसाब से डोजेज एडजस्ट करके लेना है जिससे आप कंट्रोल हो पाओ। मगर साइड इफेक्ट में क्या आएगा, साइड इफेक्ट के तौर पे अगर ज़्यादा मात्रा में loperamide आप ले लिए तो वहाँ पे नॉन स्पेसिफिक diarrhea तो कोई पॉजिटिव एजेंट नहीं होता है, नॉर्मली वो ठीक हो जाता है। मगर यहाँ पे अगर loperamide लेके आप बंद किए हो जो फ्रिक्वेंसी ऑफ लूज स्टूल है उसको, तो उसके बाद क्या हो सकता है, उसके बाद हो सकता है कि एक दिन दो दिन तक नॉर्मल बायल मूवमेंट भी ना हो, ये नॉर्मल है, नेचुरल है। और उसके साथ साथ क्या होता है, अगर बाउल मूवमेंट ठीक से ना होता है तो ऑटोमेटिकली भूख कम लगेगा, उसके साथ साथ क्या होगा, फ्लैटुलेंस हो सकता है। ये सारी चीज़ अलग अलग एसोसिएटेड प्रॉब्लम है जो कि कॉन्स्टिपेशन रिलेटेड प्रॉब्लम है। मगर कॉन्स्टिपेशन ये करता नहीं हो ऐसे, मगर कोई कॉन्स्टिपेटेड लोगों को जनरली अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि जो जनरली कॉन्स्टिपेटेड है और उनको diarrhea होता है तो कोई बात नहीं, कोई जनरली कॉन्स्टिपेटेड तो नेचुरली ठीक होने के एक चांसेस रहेंगे, मगर फिर भी बहुत ज़्यादा पानी निकल रहा है तो लेना ठीक है, अदरवाइज डोंट टेक इट, क्योंकि वहाँ पे अगर आप ले लेंगे तो आपके कॉन्स्टिपेशन जो और बढ़ जाएगा। तो जो ऑलरेडी दो, दो दिन तीन दिन के बाद जिनको बाल मूवमेंट होता है तो अगर ये ले लेते हैं तो ऑब्वियसली बहुत दिक्कत हो जाएंगी, तो तब जाके प्रॉब्लम हो जाएगा बाद में। तो ये एक साइड इफेक्ट है क्योंकि कॉन्स्टिपेशन, फ्लैटुलेंस और उसके साथ साथ नॉजिएटेड, कुछ कुछ uh, लोगों ने बताया ये रिलेटेड, बट मुझको ऐसा कोई साइड इफेक्ट नहीं लगा। बट या uh, इसका अमाउंट के ऊपर, डोजेज के ऊपर डिपेंड करता है कि कैसे ये काम करेगा, नेक्स्ट दिन बाउल मूवमेंट उस हिसाब से होगा या नहीं होगा। और ऑटोमेटिकली अगर आपको diarrhea हो रहा है, आप एक बार ये टैबलेट ले रहे हो, तो आपको नहीं चाहिए कि आप तुरंत नेक्स्ट डे आपका बाउल मूवमेंट फिर से हो, वो एक बंद रहेगा एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, फिर नेचुरली वो ठीक हो जाएगा। अगर बहुत एज ज़्यादा है, अगर किसी को ऐसों को आप दे रहे हो जिनके एज बहुत ज़्यादा है, जनरली वो कॉन्स्टिपेटेड रहते हैं, तो तब जाके डिफिकल्ट हो जाता है, दिक्कत बनता है। तो तब अगर इसको लेने के बाद नॉर्मल बाउल मूवमेंट में दिक्कत हो रहा है तो आप डॉक्टर के साथ कंसल्ट करें, वहाँ पे आप नॉर्मल लैक्सेटिव्स लें, उससे आपकी जो बाउल मूवमेंट है नॉर्मल क्लियर हो जाएगा। So that's that's all about loperamide, loperamide. और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना इस वीडियो को। और अगर आपको आईबीएस है या फिर आईबीडी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो ये टैबलेट बिल्कुल घर में हमेशा रखना चाहिए। Okay, so stay tuned for the next video and let us know कि कौन सी वीडियो आप देखना चाहते हो कमेंट सेक्शन पे। Thank you, bye.